नमस्कार, मेरे YouTube चैनल PUSHPA KI PAKSHALA में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे आटे से मठरी। तो मैंने एक बड़ी कटोरी भर के गेहूँ का आटा ले लिया छान के। इसके अंदर दो तीन चम्मच मैंने सूजी मिक्स कर दी और एक चम्मच भर के मैं बेसन डाला है मैंने इसके अंदर। एक चम्मच वाइट तिल डाले हैं और आधा चम्मच मैं गरम मसाला डालूँगी। और इस तरह से आप मठरी बनाएँगे तो बहुत टेस्टी बनेगी, एकदम चटपटी बनेगी। एक चम्मच मैंने अजवाइन लेके हाथ से क्रैश करके डाल लिया ताकि खुशबू बहुत अच्छी आएगी। आधा चम्मच हल्दी डाली, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहे तो डालें। थोड़ी सी मैंने कसूरी मेथी डाल दी है बारीक करके। आप जो जो मैं चीज़ें बता रही हूँ आप डालना, बहुत ही टेस्टी बनेगी मठरी। एक चम्मच मैंने पीसी हुई चीनी डाल दी इसके अंदर और नमक डाला है स्वाद अनुसार। इन सबको आप डाल के थोड़ी सी मैंने काली मिर्च कूट के ले ली आधा चम्मच के करीब। इन सबको डाल के हम हाथ से अच्छे से मसालों को पहले मिक्स कर लेंगे आटे के अंदर अच्छे से। आप इस तरह से हाथ से अच्छे से मसल ले। फिर इसके अंदर दो तीन चम्मच मैं तेल डालूँगी। तेल आपको इतना डालना है कि इस तरह से जैसे मुट्ठी बांधे तो बन जाए, इतना मोयन डालना हमें। अब हम टाइट आटा लगा के तैयार कर लेंगे। एकदम आपको टाइट आटा गूंदना है। कई बार हम रोटी बनाने के लिए सॉफ्ट गूंदते वैसा नहीं गूंदना आपको, क्योंकि टाइट गूंदेंगे तभी मठरी एकदम खस्ता बनेगी। इस तरह से आप आटा गूंद के तैयार कर ले। आटा हमने गूंद लिया, थोड़ा सा तेल लगा के मैं चिकना कर दूँगी आटे को और ढक्कन लगा के पाँच दस मिनट इसको रेस्ट पे रख दूँगी। अब मैंने एक कटोरी में तीन चार चम्मच तेल ले लिया और इसमें मैदा या आटा कुछ भी मिक्स कर सकते हैं। मैंने दो तीन चम्मच मैदा मिक्स कर दिया। अच्छे से आप इसको मिला के मिक्स कर ले, एकदम इस तरह से बना ले, तैयार कर ले। अब मैं बेलूँगी रोटी की तरह। हमें एक लोई लेनी है इतनी बड़ी और एकदम पतली रोटी बेल देनी है आटा लगा के। सूखा आटा लगा ले आप। इसमें मैं मैदे का नहीं यूज़ कर रही हूँ वैसे, बस थोड़ा सा तेल में डाला, बाकी उसकी जगह भी आप आटा डाल सकते हैं। पूरा आटे का बना रही हूँ तो ये बहुत हेल्दी भी बनेगी आटे की और टेस्टी भी बहुत बनेगी, क्योंकि मैंने सारे अच्छे मसाले डाले। तो आप इस तरह से ज़रूर बना के ट्राई करें। हमें पतली रोटी बेलनी है एकदम, इतनी बड़ी सी रोटी बेल के एक प्लेट में हम दो तीन रोटी बना के तैयार कर लेंगे। मैं इस तरह से बता रही हूँ कि आप जल्दी से मठरी बना के तैयार कर लेंगे, नहीं तो हमें टाइम ज़्यादा लगता है मठरी बनाने में। मैंने जो मैदा और वो तेल को मिक्स करके रखा था उसको ब्रश की सहायता से हम लगा देंगे, थोड़ा सा सूखा आटा उसके ऊपर डाल देंगे और उसके ऊपर रोटी रख देंगे। वापस वही सेम प्रोसेस करेंगे। आप ब्रश या चम्मच किसी से भी लगा सकते हैं, हाथ से। वापस आटा डालेंगे सूखा और वो भी रोटी रख, मैं तीन रोटी से बना रही हूँ, आप इसकी जगह चार भी ले सकते हैं, दो भी ले सकते हैं। नहीं तो हम एक एक रोटी बनाते हैं उसमें बहुत टाइम लगता है। इससे आप बहुत जल्दी बना के तैयार कर लेंगे। इस तरह से मैंने वापस थोड़ा सा वही आटा वगैरह लगा लिया। थोड़ी सी मैं बेल लूँगी इसको ताकि आपस में चिपक जाए।
इस तरह से बेल ले आप। थोड़ा सा वापस हम तेल लगा लेंगे इसके ऊपर। इस तरह से रोल बना लेंगे, एकदम टाइट रोल बनाना हमें इस तरह से। थोड़ा सा हम इसके अंदर क्या करेंगे, पानी लगा के चिपका देंगे कि ना तो अच्छे से चिपक जाएगा ये इस तरह से। और थोड़ा सा और ऐसे बेल के पतला कर लेंगे। आप सेप अपने अनुसार भी काट सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह से बता रही हूँ। तो आप सेम प्रोसेस करेंगे तो जल्दी से मठरी बन के तैयार हो जाएँगे। हम सारे पीस इस इस तरह छोटे छोटे कट कर लेंगे। इस तरह से आप दबाए थोड़ा सा और सेप दे दें। आप देख सकते इस तरह से। ये दिखने में भी बहुत अच्छी लगती है और जल्दी से बन के तैयार हो जाएगी इस तरह से। अब मैंने तेल चढ़ा दिया कढ़ाई में और सारी मठरी बना के तैयार कर लिए। तेल को मीडियम गर्म करना, आपको ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो मठरी क्या होगी हमारी ऊपर से ब्राउन हो जाएगी, अंदर कच्ची रह जाएगी। धीमी आंच में हमें काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन धीमी आंच में हमें इसको फ्राई करना है, तभी ये एकदम खस्ता बनेगी। तो आप जितनी डाल सकते तेल में उतनी डाल दे इस तरह से। और आधा मिनट के बाद आप इसको किसी चम्मच या कोई झारे से इस तरह से चला दें। आपको धीरे धीरे पलटते रहना है और इस तरह से धीमी आंच में इस आपको पूरी फ्राई करनी है। जब ये आधी सी फ्राई हो जाए तब थोड़ी सी आंच आप बढ़ा दें गैस की इस तरह से। अभी तक हमारी एकदम अच्छे से नहीं भुनी है। इस तरह से फ्राई हो जाए, कलर इसका चेंज हो जाए तो आप किसी प्लेट में कोई अखबार या टिश्यू पेपर लगा के निकाल ले, ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो अखबार सोख लेगा। मैं इस तरह से सारी मठड़ी बना के तैयार कर लूँगी। अब मैं थोड़ा सा तेल वापस हल्का ठंडा हो जाएगा, गैस को कम करके फिर मैं वापस मठड़ी डालूँगी। दूसरा बैच भी हमने निकाल लिया है। इस तरह से पूरी मठड़ी बना के तैयार कर ली। इसको आप दो ढाई महीने स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैंने सारी मठड़ी बना ली, इतनी सारी बनी है। मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी, एकदम टाइट है खस्ता। तो आप ज़रूर से बनाएं, चाय के साथ ही बहुत अच्छी लगती है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।